नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अपने YouTube channel top trending GK में। दोस्तों आज आपके जो 17 मार्च का प्रथम पारी में SSC CHSL का एग्ज़ाम हुआ है, तो इसमें टोटल 25 में से 24 जीके के सवाल हूबहू मिल चुके हैं। हमेशा की तरह मेरा दावा रहता है जो भी सवाल होंगे वो शत प्रतिशत रियल और ऑथेंटिक होंगे, तो इस बात पर एक लाइक ज़रूर बनता है। सवाल जिन्होंने व्हाट्सएप पे सेंड किए उनको स्पेशल thanks. उनमें विजय पांचाल, चंद्रवीर यादव, रवि तिवारी, साहिल जाखड़ और नीरज कुमार है। आपका एग्जाम कब है कमेंट करके ज़रूर बताइए। जब भी एग्जाम होता है तो आपके शिफ्ट में सवाल पूछे जाते हैं, उनको व्हाट्सएप जरूर कीजिए। व्हाट्सएप नंबर है तिरासी जीरो उनहत्तर बत्तीस चार सौ सोलह, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएंगे। तो चलिए कंटिन्यू करते हैं एक्स्ट्रा फैक्ट सहित। आपके सामने जो पहला सवाल आ रहा है, जनवरी 2020 में यस बैंक के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर कौन थे? जनवरी 2020 तक की बात हो रही तो उस समय यस बैंक के सीईओ रवनीत गिल थे और जनवरी 2019 तक सीईओ थे राणा कपूर, उनके बाद रवनीत गिल बने। और वर्तमान में बात करें तो यस बैंक के chief executive officer Prashant Kumar हैं। फाउंडर की बात करें तो राणा कपूर और अशोक कपूर हैं यस बैंक के फाउंडर, हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र में है। अगला सवाल यहाँ पर, सचिन तेंदुलकर अपना पहला वनडे इंटरनेशनल शतक कितने मैचों के बाद लगाया है? तो 78 मैचों के बाद लगाया है। बात करें कौन से मैच में लगाया है तो सेवेंटी नाइन्थ मैच में लगाया है, 78 मैचों के बाद लगाया है। सचिन तेंदुलकर ने जो डेब्यू किया था वो उन्नीस सौ नवासी में किया था और 5 वर्ष बाद इन्होंने पहला शतक लगाया जो कि उन्नीस सौ चौरानवे में कोलंबो में लगाया था। 110 रन बनाए थे ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ। वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले बता दूं दोस्तों, यदि आपको चाहिए 2016 से अब तक यानी 2020 तक पूछे गए एसएससी के सभी एग्जाम के एक्स्ट्रा फैक्ट सहित जीके, तो यहाँ पर आपको मिल जाएंगे 5888 जीके के सवाल, जिसमें सीजीएल 2020, सीपीओ 2019, टेन प्लस टू दो हज़ार उन्नीस, सीजीएल दो हज़ार उन्नीस, एमटीएस दो हज़ार उन्नीस और 2016 से 2018 तक जितने भी एग्जाम हुए एसएससी के, उनके सभी के जीके के सवाल मात्र थर्टी रुपये में। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पेमेंट की लिंक है, पेमेंट के बाद ऑटोमेटिक फाइल डाउनलोड हो जाएगी। इस टाइप से सवाल रहेंगे। तो चलिए यहाँ पे कंटिन्यू करते हैं। अगला सवाल आपके सामने आ रहा है कि यूएनडीपी, देखिए यहाँ पे थोड़ा बहुत डाउट है, एक स्टूडेंट ने यूएनडीपी का भेजा है, बाकी काफ़ी स्टूडेंट ने यहाँ पे यूनिसेफ का भेजा है कि यूनिसेफ है उसकी स्थापना कब हुई है। तो यूनिसेफ की बात करें तो स्थापना 1946 में हुई है। यूनि और यूएनडीपी की बात करें जो यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम है उसकी स्थापना 22 नवंबर 1965 को हुई थी। हेडक्वार्टर कहाँ पर है यूएनडीपी का, तो वो न्यूयॉर्क सिटी में है। अब देखिए मैं यदि यूनिसेफ की बात करूँ, इससे रिलेटेड मैंने एक वीडियो भी बनाया था कल, आपने देखा होगा, तो उससे ये सवाल आया है। तो 55 जो मोस्ट आपके संस्थाएं हैं, संगठन हैं, वो कहाँ पर हैं, हेडक्वार्टर वगैरह सभी उसमें कवर किए गए, स्थापना कब हुई, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है वो आप देख सकते हो। यहाँ से एक सवाल ज़रूर पूछा जाता मैंने बताया और ये पूछ लिया। इसमें फॉर्मेशन कब हुआ तो 11 दिसंबर 1946 को यूनिसेफ का हुआ। यूनिसेफ की जो मतलब है कि संयुक्त राष्ट्र बाल कोष है, यूनाइटेड नेशन चिल्ड्रन फंड है और मुख्यालय वर्तमान में न्यूयॉर्क सिटी यूनाइटेड स्टेट में है। Executive director Henrietta H Fore हैं। नेक्स्ट यहाँ पे शेरशाह का मकबरा कहाँ पर है, तो शेरशाह की बात करें तो सासाराम बिहार में इनका मकबरा है।
और अपने जीते जी अपना मकबरा इन्होंने बनाया था शेरशाह सूरी ने। अब देखिए आने वाले सेट में पूछा जा सकता है जो भी मुगल शासक हैं उनके मकबरे कहाँ पर हैं, तो यहाँ पर ट्रिक देखिए, भाजसा आप देखिए और इसको आपको रिलेट करना है कादी सिलाराबाद। कादी सिलाराबाद कैसे भाजसा आपको याद रखना है, ये भी क्रम के अनुसार है। देखिए बाबर का मकबरा हो जाएगा का यानी काबुल में, उसके बाद एच यानी हुमायूं का हो जाएगा दी यानी दिल्ली में, फिर ए यानी अकबर का हो जाएगा सी यानी सिकंदराबाद में, ला और फिर यहाँ पर आपके लाहौर में हो जाएगा जे यानी जहांगीर का, और नेक्स्ट यहाँ पे एस यानी शाहजहाँ का, फिर आगरा में हो जाएगा आपके ला लाराबाद है ना, तो आगरा हो गया आपके शाहजहाँ का आगरा रा, और औरंगजेब का हो जाएगा औरंगाबाद में औरंगजेब का औरंगाबाद, वैसे नाम से ही ओ से ओ आप याद रख सकते हो। सबसे बड़ा नदी द्वीप कौन सा है? माजुली द्वीप है सबसे बड़ा नदी द्वीप है, जो कि असम के ब्रह्मपुत्र नदी के मध्य में बसा हुआ है माजुली द्वीप। नेक्स्ट यहाँ पे जल में घुलनशील विटामिन कौन से है? तो जल में जो घुलनशील विटामिन है वो दो विटामिन है, विटामिन बी और सी है। पूछ ले वसा में घुलनशील विटामिन कौन से है, तो इसके अलावा जो विटामिन है ए डी ई के वो सभी वसा में घुलनशील हैं। अब देखिए सवाल ये भी आ सकता है कि विटामिन की कमी से जो रोग होते हैं, तो ए की कमी से रेटिनॉल और जीरो फतलेमिया रोग होता है, ये सवाल सीजीएल में पूछा हुआ है। अब की बार 2020 में विटामिन बी की कमी से बेरी बेरी और यहाँ पे एनीमिया जो रक्ताल्पता रोग है वो हो जाता है। विटामिन सी की कमी से स्कर्वी रोग हो जाता है। डी की कमी से रिकेट्स और आटोमेलेशिया रोग हो जाता है। ई की कमी से प्रजनन शक्ति का कम हो जाना, के की कमी से रुधिर का थक्का देर से जमता है। नेक्स्ट यहाँ पे 2020 में जो पद्म भूषण है वो किसे मिला है? तो 2020 की बात करें तो टोटल 16 शख्सियतों को पद्म भूषण पुरस्कार मिला है। उनमें कौन है देखिए कमेंट करके आप ज़रूर बताइए आपके क्या ऑप्शन थे इसमें। तो किन को मिला है? मुमताज़ अली को मिला है, सईद मुआज्जम अली को इनको मरणोपरांत मिला है, मुजफ्फर हुसैन बेग को, अजय चक्रवर्ती को, मनोज दास बालकृष्ण दोषी को है, कृष्णामल जगन्नाथन को मिला है, एस सी जामिर को मिला है, अनिल प्रकाश दोषी हैं, सेरिंग नंडोल को मिला है, आनंद महिंद्रा को, नीलकंठ रामकृष्ण महादेव मेनन को मिला है, मनोहर पर्रिकर को है, प्रो जगदीश सेठ, पीवी सिंधु, वेणु श्रीनिवासन, इन सभी को ये पद्म भूषण मिला है। सोलह शख्सियतों को। बात करें यहाँ पर पद्म विभूषण किन्हें मिला है तो सात शख्सियतों को पद्म विभूषण मिला है। इसकी pdf फाइल आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हो। या फिर कोई भी एरर आता है डायरेक्ट आप टेलीग्राम एप्लीकेशन में सर्च कीजिए at the rate top T G K. तो यहाँ पर सात शख्सियत जिन्हें पद्म विभूषण मिला है वो भी आपको याद में रखना है। भारत रत्न की बात करें तो 2019 में जो भारत रत्न मिला है वो तीन जनों को मिला है, नानाजी देशमुख को मिला है, भूपेन हजारिका को और प्रणब मुखर्जी को। नेक्स्ट यहाँ पे जनवरी 2020 के अनुसार उत्तर प्रदेश में कितनी लोकसभा सीट है? तो लोकसभा सीट उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा जो कि 80 है। विधानसभा की बात करें तो यूपी में 404 विधानसभा की सीट है। और सीजीएल में पूछा गया था आपकी राज्यसभा की सीट है वो कहाँ पर ज़्यादा, तो 31 है उत्तर प्रदेश में। और सेकेंड यहाँ पर बात करूँ तो सेकेंड राज्यसभा की सीट है वो महाराष्ट्र में 19 है और लोकसभा की भी महाराष्ट्र में है 48। ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? तो 16 सितंबर को मनाया जाता है।
भारत के सबसे युवा ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो डी गुकेश हैं, भारत के सबसे युवा ग्रैंड मास्टर बने हैं 2019 में। डी गुकेश इस उपलब्धि के साथ 12 साल 7 महीने और 17 दिन में भारत के सबसे कम उम्र के ग्रैंड मास्टर बन गए हैं, जो कि शतरंज के खिलाड़ी हैं, चेन्नई तमिलनाडु से बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे सवाल है कि बीसीसीआई के अध्यक्ष कौन है? तो प्रेसिडेंट सौरव गांगुली है बीसीसीआई के। Chief executive officer Rahul Johri हैं। सेक्रेटरी जो कि सीजीएल 2020 में पूछा गया था जय शाह हैं। मैन कोच कौन है? तो रवि शास्त्री है। वुमन कोच की बात करें तो डब्ल्यू वी रमन है, ये मैन और वुमन टीम है, इनके कोच है। स्थापना कब हुई है बीसीसीआई की? तो 1928 को स्थापना हुई थी। नेक्स्ट यहाँ पे छठी जो अनुसूची है, शेड्यूल है, उसमें कौन सा राज्य शामिल है? तो कमेंट करके जरूर बताइए क्या ऑप्शन थे इसमें भी। छठी अनुसूची में आपके टोटल चार राज्य हैं, कौन से हैं? असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम के जो जनजातीय क्षेत्र के प्रशासन के प्रावधान इस अनुसूची में हैं, जो कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 244 में वर्णित है यहाँ पर छठी अनुसूची। नेक्स्ट यहाँ पे ट्विटर के फाउंडर संस्थापक कौन है? तो जैक डोर्सी आपके करेक्ट हो जाएगा। बाकी यहाँ पे बात करूँ अन्य की तो इनके साथ साथ नूह ग्लास है, बिज स्टोन है, इवान विलियम्स है, ये सभी ट्विटर के संस्थापक हैं। और वर्तमान में ट्विटर के जो सीईओ है वो जैक डोर्सी हैं, कार्यकारी अध्यक्ष हैं ओमिड कोर्डेस्टानी। नेक्स्ट यहाँ पे लेटराइट मृदा में किसकी प्रचुरता होती है? लेटराइट मृदा की बात करें तो इसमें लोहे और एल्यूमिनियम के ऑक्साइड की प्रचुरता होती है लेटराइट मृदा में। तो लोहा और एल्यूमिनियम ऑक्साइड, लोहे का ऑक्साइड और एल्यूमिनियम के ऑक्साइड की प्रचुरता। नेक्स्ट यहाँ पे मेखला चादर किस राज्य का पारंपरिक ड्रेस है? तो ये है दोस्तों असम की पारंपरिक ड्रेस। चंद्रयान टू का आपको वेट पूछा था तो इसका पूरे का कंबाइंड वेट यानी जिसमें रोवर है और लैंडर वगैरह सभी का वेट मिला के यहाँ पर 3850 किलोग्राम वेट है चंद्रयान टू का। इसको लॉन्च कब किया गया था? तो 22 जुलाई 2019 को। कौन से रॉकेट से बहुत बार पूछा गया तो G S L V mark three M one से लॉन्च किया गया है चंद्रयान टू को। लॉन्च साइट कहाँ से लॉन्च हुआ है? तो छत्तीस Dhawan space centre second launch pad से इसको लॉन्च किया गया है। इसके लैंडर का नाम विक्रम है, रोवर का नाम प्रज्ञान है। नेक्स्ट यहाँ पे सवाल है कि एक निबल में कितने बिट होते हैं? एक निबल में देखिए, एक निबल में यहाँ पर बिट की बात करें तो चार बिट को एक निबल कहा जाता है। पूछ लें कि एक निबल में कितने बाइट होते हैं तो आधा बाइट होता है एक निबल में, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर चार बिट में आठ बिट मिला के एक बाइट बनता है और आठ बिट का आधा यानी चार बिट में कितने हैं, आधा बाइट होगा जो कि एक निबल के इक्वल है। और यहाँ पर जो बिट है ये कंप्यूटर में डेटा की सबसे छोटी यूनिट को बिट कहा जाता है। आप पूछ लें कि एक किलो बाइट में कितने बाइट होते हैं तो एक हज़ार चौबीस बाइट होते हैं। और एक मेगा बाइट में एक एमबी में कितने के बी होते हैं, एक हज़ार चौबीस होते हैं। एक जीबी में एक हज़ार चौबीस एम बी होते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? तो भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात है वो जोग या फिर इसे गरसोप्पा जलप्रपात भी कहा जाता है। कौन सी नदी पर है बहुत बार पूछा गया है तो शरावती नदी पर है जो कि कर्नाटक में है। और विश्व की बात करूं तो विश्व का सबसे बड़ा जो जलप्रपात है वो वेनेजुएला में स्थित है, नाम है एंजल जलप्रपात। उसकी हाइट है लगभग एक हज़ार मीटर, नौ सौ उन्यासी मीटर ऊंचा है। नेक्स्ट यहाँ पे रेल कोच फैक्ट्री कहाँ पर है? रेल कोच फैक्ट्री है दोस्तों कपूरथला, जो कि पंजाब में है। रेल कोच फैक्ट्री स्थापना उन्नीस सौ छियासी को हुई थी इसकी। केरला गॉड्स ओवन कंट्री पुस्तक के ऑथर कौन है? तो शशि थरूर। देखिए शशि थरूर की पुस्तक से सीजीएल 2020 में भी बहुत से सवाल पूछे गए हैं। यहाँ पर ये पूछ लिया है कि Kerala God's own country books के ऑथर हैं शशि थरूर। एक दोस्तों सवाल राष्ट्रीय वृद्धावस्था पेंशन योजना से था, एग्जैक्ट मालूम नहीं है क्या सवाल था, तो वैसे एक स्टूडेंट ने बताया इसकी शॉर्ट फॉर्म पूछी है, तो शॉर्ट फॉर्म यहाँ पे मैं बताऊँ national old age pension scheme तो एन ओ ए पी एस हो जाएगी। और इस योजना की शुरुआत जो राष्ट्रीय वृद्धावस्था पेंशन योजना है इसकी शुरुआत है उन्नीस सौ पंचानवे को हुई थी। और इसमें जो उम्र की बात करूं तो पहले तो इसकी जो सीनियर सिटीजन की उम्र पैंसठ साल थी योग्य योजना में भाग लेने के लिए, और 2011 में घटाकर 60 वर्ष कर दिया, अभी उम्र है 60 वर्ष आपके। और यहाँ पर कितनी पेंशन मिलती है तो जिनकी उम्र 60 से उन्यासी साल तक आयु के जो सीनियर सिटीजन हैं उनको हर महीने 300 से लेकर 1000 रुपये की दर से पेंशन का लाभ दिया जाता है। और इस रकम में 200 रुपये भारत सरकार और बाकी जो रकम दी जाती है वो राज्य सरकार का अंशदान रहता है। और जिनकी आयु 80 साल से अधिक है तो उनको यहाँ पर 500 रुपये की दर से इंदिरा गांधी राष्ट्रीय वृद्धावस्था पेंशन के रूप में राशि प्रदान की जाती है। नेक्स्ट यहाँ पे मूत्र को किडनी से मूत्राशय तक कौन ले जाता है? तो किडनी से जो ब्लेडर तक यूरिन कैरी करता है वो मूत्र वाहिनी के द्वारा, यूरेटर के द्वारा यहाँ पर मूत्र को किडनी से मूत्राशय तक ले जाया जाता है। चोल मंदिर से आपका एक सवाल था, एग्जैक्ट क्या सवाल था कमेंट करके बताइए। तो चोल मंदिर की बात करूं तो उसमें आपके ये दो दोस्तों जो दक्षिण भारत में मंदिर बनाए गए हैं चोल शासकों के द्वारा उसमें प्रमुख हैं बृहदेश्वर मंदिर जो कि तंजावुर तमिलनाडु में तक यही सवाल था कि कौन सा मंदिर चोल शासकों के द्वारा बनाया गया है, तो बृहदेश्वर मंदिर तंजावुर तमिलनाडु में। और गंगई कोंडा जो चोलेश्वरम का मंदिर है ये भी चोल शासकों के द्वारा बनाया गया है। ऐरावतेश्वर मंदिर है जो कि दारासुरम में है, ये भी चोल मंदिर की श्रेणी में है। और मैं बृहदेश्वर मंदिर की बात करूँ तो इसको यूनेस्को के द्वारा उन्नीस सौ सत्तासी में विश्व धरोहर स्थल घोषित किया गया था। और जो ऐरावतेश्वर मंदिर है ये दारासुरम को सन 2004 में इस सूची में जोड़ा गया था। नेक्स्ट यहाँ पे 400 मीटर दौड़ में राष्ट्रीय रिकॉर्ड है जो कि 45.24 सेकेंड का, वो किस खिलाड़ी के नाम है? तो 400 मीटर की रनिंग में राष्ट्रीय रिकॉर्ड है मोहम्मद अनस यहिया के नाम, जो कि केरल से बिलोंग करते हैं, इनके नाम है। तो यहाँ पर 25 में से 24 जीके के सवाल मैंने हूबहू बता दिए। एक सवाल कौन सा आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए यदि आज आपका पेपर था। इसकी pdf फाइल आपको ऑल शिफ्ट के साथ रात्रि को 8 से 9 बजे के बीच में टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आने वाली शिफ्टों के लिए अभी सब्सक्राइब करके पास के बेल आइकन को जरूर क्लिक करना। मिलते हैं ऑल शिफ्ट के वीडियो के साथ, तब तक के लिए वंदे मातरम, जय हिंद दोस्तों।